एक छोटे से गाव में एक दादा और एक दादी रहते थे, वो अपने छोटे से घर में दो बेटे और बहूओं और पोता-पोतियों के साथ रहते थे एक दिन दादा जी बजार से दादी के लिए पुरानी अलमारी लाए, दादी खुश हो जाती है और उसमें कपड़े रखने लगती है कुछ साल बाद दादा जी चल बसे, दादा जी के जाने के बाद दादी काफी अकेली महसूस करती थी बच्चे अपनी अपनी दुनिया में वेस्त थे और कोई भी दादी से बोलता नहीं था यहां तक कि उन्हें अपना खाना खुद बनाना पड़ता था और धीरे धीरे पैसो की कमी भी होने लगी